हेलो बच्चो कैसे हो आप सब अच्छी हो ना बार तो नहीं जाते बाहर मत जाना अगर जरूरी काम हो तो मास्क लगा के जाना ओके बच्चो और आकर हाथों को 20 मिनुट तक साब बुन से अच्छी तरह दोना आपको ओके चलो आज हम एक एक्टिवीटी करते हैं मैत के गनेत के ठीक है बच्चो यह मैं आपको एक पिच्चर बखा रही हूं यह देखो यह पिच्चर देखो इसमें एक ट्री पेड बनाऊ गया किसका पेड है सेब का एपल ट्री ठीक है बच्चो इसके उपर हम इनको और गिंती करके टोक्री में डाला लेगे ओकि बच्चो चलो स्टार्ट करते हैं यह देखो यह एपल ट्री ए सब का पेड में लिए हूं यह न मारे पास टोक्रिया बनी हूं रहा है इसके उपर नंबर लिख्राओं इस टोक्री परक्ण हैं दो इस टोकरी पे जीरो इस टोकरी पे एक इस टोकरी पे क्या नमबर है चार इस टोकरी पे तीन और इस टोकरी पे पांच तो हम इस में से सेव तोड़ेंगे और इस टोकरी में रखेंगे जिस तना नमबर लिखा हुआ है उतने ही सेव तोड़के हम टोकरी में रखेंगे बच्रों चलो करते हैं यहां पर कितने हैं दो हम दो सेव लेगे और इस टोकरी में दो सेव लगा देंगे ठीक है बच्छो तो यह क्या है जिरो जिरो मतलब खाली यह हमारी खाली रेगी जिरों मतलब कुछ ने और यह क्या है एक तो यहाँ पर हम एक सेव लेंगे इस तरह तोड़ेंगे और इस टोकरी में लगा देंगे ठीक है रचो अब यह क्या है चार तो चार सेव तोड़ेंगे ठीक है रचो एक गिंती करते जाएंगे एक दो तीन और एक और दे देंगे इसको चार कितने होगे चार तो यह चार सेव होगे ना अब इसमें कितने है तीन तो इसमें हम तीन रखेंगे ठीक है रचो एक दो और एक तीन यहाँ पर हमने तीन सेव रख दिये ठीक अच्छो और यह क्या है पांच तो यहाँ पर हमने पांच सेव रखने है ठीक है एक एक दो तीन चार पांच थीक है यह बच्छो ठीक है ये विच्चो देखो अब हमने इसमें सारे ये दो लिखा था तो हमने दो सेव तोड़के इस तोकरी में डाल दिये और ये है जीरो जीरो मतलब खाली कुछ नहीं तो ये क्या है एक तो इस तोकरी में हमने एक सेव रख दिया और ये है चार तो इस तोकरी में हमने चार सेव लगा दिये ठीक रचो तो इसमें हमने चार लगा दिये ओके बिच्चो समझ में आगे न आपको चलो यह देखो आप हमारा यह कैसे लग रहे है ठीक है अब आपको समझ में आगे हैं कि हमने इस पिचल को कैसे करा यह देखो इस तरह हमने सेब को तोड़के टोक्रियों में भर दिया ठीक है बिच्चो अब आपको बहुत अच्छी तरह से समझ आगे होगी विंति कि हमने कैसे इसको करना है ओके थैंक्यू अच्छा लगाना आप भी घर में ऐसे करना है